मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि आज हमारे देश की सीमाएं सुरक्षित हैं। हम हर चुनौती का सामना कर सकते हैं। हमारी सेना एक सुरक्षा ढांचा ही नहीं बल्कि देश की नींव भी है। हमारे जवान देश की सुरक्षा के प्रति तत्पर रहते हैं। वो हमारे असली राष्ट्र नायक हैं। सेना की ओर से आयोजित सशस्त्र सैन्य समारोह के उद्घाटन अवसर पर मुख्यमंत्री योगी ने मंगलवार को कहा कि इस भव्य समारोह को देखने और सशक्त आत्मनिर्भर हो रहे सुरक्षाबलों के प्रदर्शन से प्रसन्नता की अनुभूति हुई। रक्षा मंत्री का लेफ्टिनेंट जनरल का हृदय से आभार। राजधानी लखनऊ में इस समारोह को आयोजित करने के लिए धन्यवाद देता हूं।
ये हैं अपने मंच पर।
उन्होंने कहा कि हम जानते हैं कि भारतीय सेना दुनिया की अद्वितीय सेना है, जिसने सदैव अपनी ताकत, अनुशासन, तकनीकी क्षमता का लोहा दुश्मनों को मनवाया है, जबकि देश के अंदर भी सम विषम परिस्थितियों में उत्कृष्ट प्रदर्शन व सहयोग हमेशा दिया है।
8 वर्षीय वंश एक युवा घोड़ा है और टैक्टिकल मूवमेंट के साथ मैदान में प्रवेश करते हैं और इस तरह से आप देखेंगे यहाँ सामने का इलाका, दुश्मन का इलाका पर बना रह सके।
ये समारोह प्रधानमंत्री के एकीकृत कमान, जिसमें थल जल नभ तीनों सेनाओं के एकीकृत समन्वय से कैसे हम दुश्मन को परास्त कर विजय प्राप्त कर सकते हैं, इसकी झांकी देखने को मिला है।
और एक बार फिर हमारा कमांडो आइए जोरदार तालियों से अभिवादन करें। वर्षों के आए हुए और उनके हमेशा की तरह हमारे जाबाजों के
सीएम योगी ने कहा कि हमारी सुदृढ़ हो रही रक्षा शक्ति के प्रदर्शन को देखा, सेना के श्वान दस्ते घुड़सवार दल का उत्कृष्ट प्रदर्शन देखा।
अपना ध्यान दाईं तरफ ले जाएं। आप देख सकते हैं हमारे पैथफाइंडर्स द्वारा एक रिमोटली पायलटेड ड्रोन का लॉन्च दुश्मन की ताकत पर नजर रखता हमारा
हमारी सेना को एक पेशेवर दक्षता का प्रतीक बनाती है। यह समारोह तीनों सेनाओं के बेहतरीन समन्वय का उत्कृष्ट प्रदर्शन है।
एक
यह राष्ट्रीय सुरक्षा ढांचे के प्रति 140 करोड़ देशवासियों को आश्वस्त करती है।
करते हुए अपना ध्यान सामने ले जाएं दाईं तरफ। आप देख सकते हैं छोटा घुंबट के विपरीत जानकारी हमारे साथ।
आज हमारे देश की सीमाएं सुरक्षित हैं।
अपना ध्यान दाहिनी तरफ ले जाएं, हमारी तरफ ले जाएं।
हम हर चुनौती का सामना कर सकते हैं।
आप देख सकते हैं इन ड्रोन्स, इन अब स्ट्राइक ड्रोन की मदद से नेस्त नाबूद किया जाए, लक्ष्य की तरफ बढ़ेगा और अपने
हमारी सेना एक सुरक्षा ढांचा ही नहीं बल्कि देश की नींव भी है। हमारे जवान देश की सुरक्षा के प्रति तत्पर रहते हैं। वो हमारे असली राष्ट्रनायक है। आज भारत विपरीत परिस्थितियों के बावजूद अपनी सीमाओं की सुरक्षा को मजबूत व बड़े से बड़े षड्यंत्र को नेस्तनाबूद करने में सक्षम है। हमारा सौभाग्य है, देश की आबादी का सबसे बड़ा राज्य उत्तर प्रदेश है, जिसमें देश की 25% आबादी निवास करती है।
लगाया गया है। आप ये सकते हैं कि संख्या और आप देख सकते हैं जो दुश्मन के हेडक्वार्टर में
यह वीरों की धरती है। हमारे नौजवान ने देश प्रदेश का अनेक अवसरों पर गौरव बढ़ाया है। देश की रक्षा के लिए प्राण आहुति देने वाले नौजवानों के परिजनों को 50 लाख, आश्रित को सरकारी नौकरी में समायोजन और शहीद के स्मारक का स्थापित करने का कार्य करती है। सीएम योगी ने कहा कि हमारे देश में रक्षा के प्रति आत्मनिर्भरता बढ़ी है। उत्तर प्रदेश में डिफेंस नोड स्थापित हो रहा है। डिफेंस कॉरिडोर में लखनऊ में ब्रह्मोस का निर्माण, झांसी नोड में भारत डायनेमिक्स यूनिट द्वारा आत्मनिर्भर बनाया जा रहा है।
बहुत महत्वपूर्ण आप देख सकते हैं रोबोटिक
राष्ट्र रक्षा कार्य में उत्तर प्रदेश सदैव अग्रणी भूमिका निभाने को तत्पर है।
जो दुश्मन के हेडक्वार्टर में आपको प्रवेश करता हुआ नजर आएगा।
डिफेंस कॉरिडोर में ये आयोजन बहुत महत्वपूर्ण साबित हो रहा है।
बहुत महत्वपूर्ण विशेषता यह माना जाती है हालात में रोबोट बेहद कारगर साबित होता।
यह आयोजन सशस्त्र सैन्य समारोह हमारे समाज और हमारी नई पीढ़ी को प्रेरणा देगा।
अपनी जगह।